हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Zomato के शेयर पे। फ्रेंड्स, स्टॉक की क्या कुछ अपडेट निकल के हमारे सामने आ रही है और क्या कुछ मूवमेंट आपको अब स्टॉक में देखने को मिलेगा, और भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हम इस वीडियो में कवर करेंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जैसे कि फ्रेंड्स, मैंने कल की आपके साथ एक वीडियो शेयर की थी Zomato पे ही, और उसमें मैंने आपको बताया था कि भाई कैसा माहौल आपको स्टॉक में देखने को मिलने वाला है। वहाँ पे भाई जो बड़े-बड़े एनालाइज हैं जो Target दे रहे हैं वो भी आपको बताया था। वो Target थ्री हंड्रेड ट्वेंटी तक का ये Target दे रहे हैं और हमने अपना Target भी आपके साथ शेयर किया था। लेकिन आज जो सुबह के टाइम पे आपको देखने को मिली होगी कि इस स्टॉक में गिरावट, गिरावट के बाद टोटल रिकवरी आपको देखने को मिल गई है। यहाँ पे जो गिरावट का रीजन है वो एक बल्क डील थी, जिसकी वजह से भाई आपको सुबह के टाइम पे गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन बाद में सारी ये रिकवर भी हो गया है। अब कैसा माहौल आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे भाई आज के टाइम, आज के दिन यहाँ पे भाई डोजी बनती हुई नजर आ रही है। लेकिन आप ये देखो बल्क डील हुई है, बल्क डील के बाद भी स्टॉक ने पूरी रिकवरी दिखा दी है। तो भाई पॉसिबिलिटी है कि अपसाइड का मूवमेंट देखने को मिले, क्योंकि इनके जो क्वार्टरली रिजल्ट हैं वो भाई उम्मीद से भी कई गुना अच्छे आए थे, जिस वजह से भी स्टॉक कंटिन्यू अप ट्रेंड में भी है। यहाँ पे हमारा एक रेजिस्टेंस है जो कि है 280 का। अगर ये इसका ब्रेकआउट दे देता है ना तो फिर ये 320 तक ये स्टॉक जाता हुआ नजर आ सकता है। कंफर्मेशन के बाद ही यहाँ पे एंट्री लेना, अदरवाइज इतने हाई प्राइस पे बगैर कंफर्मेशन के एंट्री मत लेना, क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक काफ़ी अच्छे रिटर्न यहाँ पे दे चुका है। अगर कंफर्मेशन हो तो ही एंट्री लेना, अदरवाइज एंट्री मत लेना। Target 320 तक का जो हमने एरो लगा रखा है यहाँ पे 324 है, तो मैं एक दो पॉइंट नीचे ही रखती हूँ Target को ताकि Target हिट हो जाए। यहाँ पे 320 का, और जो बड़े-बड़े एनालाइस हैं वो भी Target इसका अपसाइड का दे रहे हैं। लेकिन भाई यहाँ पे जो सपोर्ट है, ये सपोर्ट है जो कि मैंने कल भी बताया था आपको, three hundred sorry two hundred fifty five का यहाँ पे सपोर्ट लेके रिकवरी दिखाता है तो अच्छा है। अगर इसका ब्रेकडाउन कर दिया तो फिर ये 237 तक आता हुआ नजर आएगा, और इसका भी ब्रेकडाउन कर दिया तो फिर ये 206 तक भी स्टॉक आता हुआ नजर आएगा। आपका क्या कहना है स्टॉक के बारे में comment करके बताना। क्या स्टॉक में भाई अभी पोजीशन बनाना आपको अच्छा लग रहा है या नहीं, ये भी comment करके बताना। मेरे अकॉर्डिंग तो भाई ब्रेकआउट दे तो कंफर्मेशन के बाद आप 320 तक का Target रख सकते हो। अगर यहाँ पे भी अपने पोजीशन बनाई है तो पहला Target आप 280 का यहाँ पे रख सकते हो। बाकी आप भी अपनी राय comment के थ्रू जरूर बताना। और इस वीडियो का motive only for education purpose है। इन्वेस्टमेंट से पहले प्लीज़ खुद के एनालाइज जरूर करें।